आज हम लोग बात करेंगे LIC का एक बेहतरीन स्कीम यानी कन्यादान स्कीम। इस स्कीम में आप अगर थोड़े समय के लिए निवेश करते हो, सिर्फ 1000 रुपया महीना से आप इस स्कीम में शुरुआत कर सकते हो, आपको काफी अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। कितना रिटर्न मिलेगा चलिए देख लेते हैं। इस स्कीम में अगर 1000 रुपया महीना से शुरुआत करते हो आपको 25 लाख का रिटर्न मिलेगा। यानी कब मिलेगा? कन्यादान के समय, यानी लड़की का कन्यादान के समय आपको 25 लाख का रिटर्न मिलेगा। आप अगर इसी स्कीम में अगर 2000 महीना करके निवेश करते हो 50 लाख का कन्यादान रिटर्न मिलेगा। यही अगर 5000 रुपया निवेश करते हो 1.25 करोड़ यानी 1 करोड़ 25 लाख का रिटर्न मिलेगा। आपका अगर बजट थोड़ा सा हाई एंड है आप 10,000 महीना से शुरुआत कर सकते हो। लड़की के कन्यादान के समय 2.5 करोड़ का रिटर्न मिलेगा। स्कीम को स्पेशली डिजाइन किया गया है लड़की के लिए, यानी आपका अगर बेटी है एंड आपको कुछ मैरिज प्लानिंग के लिए कुछ पैसा इकट्ठा करना है, कन्यादान के लिए रिटर्न बनाना है, तो ये स्कीम आपके लिए बना हुआ है। इस स्कीम में अगर निवेश करोगे लड़की का शादी के समय आपको काफी अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। आपको अगर कंफ्यूजन हो किस स्कीम में आपको निवेश करना है, तो अभी आप एक स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल प्लान करना चाहते हो ताकि इन फ्यूचर जब बेटी के शादी के समय हो आपको अच्छा खासा रिटर्न मिले। इस वीडियो में आपका सारे सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा। अब कन्यादान स्कीम को सही से समझने के लिए हम लोग एक केस स्टडी को समझते हैं। तो कहानी है तीन दोस्तों का, आशीष, गोपाल, राज। तीनों काफी अच्छे दोस्त हैं। तीनों का बेटी के लिए कुछ फाइनेंशियल प्लानिंग करना है, तो तीनों जन एक दिन डिसाइड करता है कि एक ही साथ अपना फाइनेंशियल प्लानिंग को स्टार्ट करना है। तीनों जन एक ही साथ 2000 महीना करके निवेश करना स्टार्ट कर देता है। बट तीनों जन का निवेश करने का तरीका यानी इन्वेस्टमेंट पैटर्न, प्रोसीड्योर काफी ज्यादा डिफरेंस है। ऐसा करके कुछ साल बीत जाता है। तीनों जन एक दिन डिसाइड करता है कि गेट टुगेदर यानी हॉलीडे प्लानिंग करना है, तो तीनों जन हॉलीडे प्लानिंग के लिए निकल जाता है। अब आपका मन में ये सवाल आ रहा होगा, कुछ साल तो बीत गया है, तीनों जन का प्रेजेंट इन्वेस्टमेंट वैल्यू अभी क्या है? तो चलिए तीनों जन का प्रेजेंट इन्वेस्टमेंट वैल्यू को एनालिसिस कर लेते हैं। तीनों जन का प्रेजेंट इन्वेस्टमेंट वैल्यू को अगर कंपैरिजन करेंगे, तीनों जन ने अपना इन्वेस्टमेंट 2000 महीना करके चालू किया था। आशीष जी ने भी सेम किया था, 2000 महीना करके निवेश किया था। अभी एट the moment यानी 18 साल बाद आशीष जी के पास एक ही ऑप्शन अवेलेबल है, यानी 3 साल का वेटिंग पीरियड है, यानी आशीष जी को 3 साल का वेट करना पड़ेगा। Then कितना रिटर्न मिलेगा? 8,20,000 का रिटर्न मिलेगा, यानी 21 साल में। ओके, यानी आशीष जी का बेटी का जब 21 साल होगा 8,20,000 का रिटर्न मिल जाएगा। गोपाल जी का सिनेरियो क्या है? गोपाल जी ने भी 2000 महीने करके निवेश करना स्टार्ट किया था। 18 साल बाद गोपाल जी के पास दो ऑप्शन है। ऑप्शन 1 में क्या है, गोपाल जी अभी रिटर्न को विड्रॉ कर सकता है, कितना रिटर्न मिलेगा? 30 लाख का रिटर्न मिलेगा। बट ऑप्शन 2 में क्या है, यानी 18 साल में ना विड्रॉ करके, यानी अभी ना उठा के गोपाल जी अगर 3 साल वेट करता है तो कितना रिटर्न मिलेगा? 50 लाख का रिटर्न मिलेगा, यानी 21 साल में अगर उठाता है 50 लाख का रिटर्न मिलेगा। राज जी ने भी 2000 महीना करके निवेश करना चालू किया था। राज जी के पास अभी दो ऑप्शन अवेलेबल है, सेम एज गोपाल जी।
अभी अगर राज जी अपना पैसा को विड्रॉ करता है, यानी 18 ईयर में अगर विड्रॉ करता है तो 15 लाख का रिटर्न मिलेगा। यही अगर राज जी अभी ना उठा के अगर 3 साल बाद अपना पैसा को विड्रॉ करता है, यानी 21 साल में विड्रॉ करता है, तो कितना मिलेगा? 30 लाख का रिटर्न मिलेगा। तो ओवरऑल अगर तीनों का प्रेजेंट इन्वेस्टमेंट वैल्यू को कंपेरिजन करोगे, रिटर्न सबसे ज्यादा जो मिल रहा है वो है गोपाल जी को सबसे ज्यादा रिटर्न मिल रहा है as compare to Ashish ji and Raj. ये तो था फेवरेबल सर्कमस्टेंसेस, यानी सब कुछ अगर सही हुआ इतना रिटर्न मिल जाएगा। बट मान लीजिए अगर कुछ भी अनफेवरेबल सर्कमस्टेंसेस होता है, फैमिली को क्या रिटर्न मिलेगा, फैमिली के पास क्या सिक्योरिटी ऑप्शन है, ये भी जानना काफी इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग अनफेवरेबल सर्कमस्टेंसेस के बारे में अगर जानने की कोशिश करें, यानी सपोज 2 साल के बाद अगर कुछ होता है तो फैमिली को क्या रिटर्न मिलेगा, फैमिली के पास क्या सिक्योरिटी है, ये जान लेते हैं। आशीष जी का फैमिली को क्या रिटर्न मिलेगा? आशीष जी का फैमिली को 4 लाख का तुरंत सिक्योरिटी रिटर्न मिलेगा। एज वेल एज आशीष जी का फैमिली को यानी नॉमिनी को क्या मिलेगा? 40,000 करके सालाना बेसिस में मिलते रहेगा, यानी 19 साल तक मिलेगा। गोपाल जी का फैमिली को क्या मिलेगा? गोपाल जी का फैमिली को तुरंत इंस्टेंटली 60,000 का रिटर्न मिलेगा as a family security option. Raj ji का फैमिली को क्या मिलेगा? राज जी का फैमिली को 2,30,000 का रिटर्न मिलेगा, यानी नॉमिनी को 2,30,000 का सिक्योरिटी रिटर्न मिलेगा। प्लस एडिशनली क्या मिलेगा? 20,000 करके सालाना बेसिस में मिलते रहेगा, यानी नॉमिनी को मिलते रहेगा। कितना साल तक? 19 साल तक। ओवरऑल अगर चीजों को एनालिसिस करोगे, अनफेवरेबल सर्कमस्टेंसेस में सबसे ज्यादा बेनिफिट किसका फैमिली को मिल रहा है? आशीष जी का फैमिली को अच्छा खासा सिक्योरिटी मिल रहा है as compare to Gopal ji and Raj ji. अभी हम लोग अगर इन्वेस्टमेंट पैटर्न को सही से एनालिसिस करें, किस बेसिस में तीनों ने अपना इन्वेस्टमेंट या सेविंग्स को किया है, ये हम लोग जान लेते हैं। आशीष जी ने कंजर्वेटिव अप्रोच से अपना सेविंग्स को किया है, 2000 महीना करके निवेश किया है, 18 साल निवेश किया है। टोटल जो सेविंग्स आशीष जी ने किया है वह LIC official जीवन लक्ष्य प्लान में, यानी 933 ऑफिशियल टेबल नंबर है। 4 लाख का पॉलिसी में आशीष जी ने निवेश किया है, 8,20,000 का रिटर्न मिल गया है, यानी 21 साल में 8,20,000 का रिटर्न मिला है, एज वेल एज 4 लाख का लाइफ सिक्योरिटी कवरेज भी मिला है। आप इधर टर्म इंश्योरेंस ऑप्शंस का भी एडिशन कर सकते हो। गोपाल जी ने क्या किया? गोपाल जी ने अपना एग्रेसिव अप्रोच से अपना इन्वेस्टमेंट को किया है, 2000 महीना करके निवेश किया है, एट the rate 18 years, यानी 18 साल उस इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू किया है। टोटल जो इन्वेस्ट इक्विटी में यानी म्यूचुअल फंड में निवेश किया है, SBI Magnum mid cap fund direct growth में, उधर से गोपाल जी को कितना रिटर्न मिल गया? 50 लाख का रिटर्न मिल गया। म्यूचुअल फंड में निवेश किया था, इसीलिए लाइफ सिक्योरिटी कवरेज कुछ भी नहीं होता है म्यूचुअल फंड में, इसीलिए जीरो लाइफ कवरेज। बट इधर आप SBI में ना निवेश करके आप दूसरे म्यूचुअल फंड में भी निवेश कर सकते हो, ICICI हो गया, HDFC हो गया।
काफी सारा म्यूचुअल फंड्स आपको मिल जाएगा मार्केट में, या फिर यूलिप प्लान में भी निवेश कर सकते हो। राज जी का इन्वेस्टमेंट अप्रोच क्या है? राज जी ने डाइवर्सिफिकेशन अप्रोच टू अपना इन्वेस्टमेंट को किया है। राज जी ने भी 2000 महीना करके निवेश किया है एट the rate 18 years, इन्हें 18 साल अपना इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू किया है। 50% इन्वेस्टमेंट यानी 2000 का 50% 1000 रुपया करके राज जी ने SIP में निवेश किया यानी म्यूचुअल फंड में निवेश किया है। SBI Magna mid cap में, इधर आप दूसरे फंड में भी निवेश कर सकते हो, यानी म्यूचुअल फंड से 26 लाख का रिटर्न मिल गया। यानी बाकी जो 50% इन्वेस्टमेंट है यानी 2000 का 50% यानी 1000 रुपए करके मंथली राज जी ने LIC जीवन लक्ष्य प्लान में यानी 933 ऑफिशियल टेबल नंबर प्लान में निवेश किया, यानी 2 लाख का पॉलिसी में राज जी ने निवेश किया। उधर से राज जी को 4 लाख का रिटर्न मिल गया, एज वेल एज 2 लाख का लाइफ सिक्योरिटी कवरेज भी मिल गया। ये था तीनों जन का इन्वेस्टमेंट अप्रोच, तीनों जन का इन्वेस्टमेंट पैटर्न। अब आपको किसका इन्वेस्टमेंट अप्रोच को फॉलो करना है, आशीष जी का, गोपाल जी का या फिर राज जी का, ये वीडियो कमेंट में जरूर बताइए। आपको अगर LIC का ऑल्टरनेटिव पॉपुलर स्कीम के बारे में जानना है जो कि इन दिनों काफी ट्रेंडिंग में है, तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। मैं आपको मिलता हूं उस वीडियो पे।